लिखना पड़ता है। पराधीन में सोया स्वाभिमान जगाने वाला कौन? पराधीन में सोया स्वाभिमान जगाने वाला कौन? बंजर भूमि में वैदिक हरियाली लाने वाला कौन? बंजर भूमि में वैदिक हरियाली लाने वाला कौन? आर्य वीर दल का होकर के नहीं समझ रहे है? शुभेंदु क्या कर रहे हो? सब तुम्हारा क्लास लग जाएगा फिर। बंजर भूमि में वैदिक हरियाली लाने वाला कौन? संस्कृत संस्कृति का फिर से संगीत सजाने वाला कौन? अंग्रेजों की कुटिल कामना को ठुकराने वाला कौन? तज कर सारे ज्ञान रश्मियां पश्चिम को अपनाते, अगर ऋषि न आते। जब स्वामी दयानंद जी महाराज कलकत्ते में व्याख्यान देने गए थे, तब वहां के वायसराय ने स्वामी जी से मिलकर के कहा था कि महाराज, हमारे क्षेत्र में, हमारे साम्राज्य में आपको प्रवचन करने में कोई तकलीफ तो नहीं होता, कोई धमकी तो नहीं देता, कोई अव्यवस्था तो नहीं फैलाता। स्वामी जी ने कहा ना, मुझे कोई परेशानी नहीं है। तो उस वायसराय ने कहा था कि अगर इतनी बढ़िया मेरा साम्राज्य है तो आप प्रभु से कामना करें कि मेरा साम्राज्य कायम रहे भारत में। स्वामी दयानंद जैसा निर्भीक सन्यासी ने तपाक से कहा था, पल भर भी देर करते हुए, मैं प्रतिदिन जब संध्या करता हूं तो प्रभु से कामना करता हूं कि हे प्रभु, जितना जल्द हो मेरा देश आजाद हो जाए, अंग्रेज भारत छोड़कर चले जाए। ऐसा निर्भीक सन्यासी उस वायसराय के सम्मुख बोलने वाला कोई हो सकता है क्या, जो एक सिपाही से घबरा जाता है? यह ऋषि दयानंद की ताकत थी, इसलिए लिखना पड़ता है। बड़े महत्वपूर्ण पंक्ति है ये। काशी की छाती पर चढ़कर, सेंध लगाने वाला कौन। जब काशी की बात आती है, कबीर भी गए थे काशी, लेकिन काशी के बगल में आश्रम बनाया, काशी जाने की हिम्मत कबीर को भी नहीं हुई थी। ध्यान दीजिएगा, इतिहास इसका साक्षी है। अभी कुछ दिन पहले एक डिबेट हम सुन रहे थे, एक प्रवक्ता थे जिनका नाम था राकेश, राकेश सिन्हा, ऐसा ही कुछ नाम है, टीवी में आया था। वो कह रहे थे काशी में दयानंद हार गए थे। मुझे सुनकर बड़ा कष्ट हुआ, शायद उन्हें इतिहास पता नहीं। राकेश शर्मा, राकेश सिन्हा किसी और विषय में विद्वान होंगे, लेकिन काशी का इतिहास उन्होंने पढ़ा नहीं, काशी का शास्त्रार्थ उन्होंने पढ़ा नहीं। मैं एक एक प्रमाण दे सकता हूं। जब काशी ऋषि दयानंद गए थे, जब ऋषि दयानंद ने वहां के राजा से कहा था कि अपने पंडितों से कहो हमसे शास्त्रार्थ करे, उस समय के बहुत बड़े साहित्यकार हुए सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, भारतेंदु हरिश्चंद्र, उन साहित्यकारों ने लिखा था कि जब स्वामी दयानंद काशी आए थे तो काशी की पेंदे तक हिल गई थी, पेंदे तक हिल गई थी। किसी के पास ये सामर्थ्य नहीं था कि स्वामी दयानंद के विचारों का जवाब दे सके, उनके प्रश्नों का जवाब दे सके। काशी के पंडितों को सूचना भेज दिया राजा ने कि दयानंद से शास्त्रार्थ करना है, तो काशी के पंडितों ने कहा था कि महाराज हमें पंद्रह दिन का मोहलत दिया जाए, हम वेदों को देखा नहीं है, जब तक वेदों को देखेंगे नहीं, वेदों को पढ़ेंगे नहीं, हम दयानंद से शास्त्रार्थ नहीं कर सकते। दयानंद ने पंद्रह दिन की मोहलत दी थी उन प-, पंडितों को, जो कहा जाता है धर्म का जहां से सृजन होता है, वहां वेद का ज्ञान नहीं था। कितनी बड़ी विडंबना थी। अरे धन्य मानो ऋषि दयानंद को कि काशी की धरती पर जाकर धर्म ध्वजा लहराया, और पंद्रह दिन मोहलत देने के बाद भी जब शास्त्रार्थ हुआ तो दयानंद का विजय हुआ और दयानंद का परचम सारी दुनिया में लहराया। उस समय के समाचार पत्रों ने मेरे पास एक एक प्रति रखा हुआ है, मैं प्रमाण के साथ बोलता हूं।
सारे पत्रिकाओं में ऋषि दयानंद की विजय गाथा दोहराई गई थी। ऐसे प्रवक्ताओं को शायद पता नहीं उस समय के समाचार पत्रों ने क्या-क्या लिखा था। इसलिए केवल एक विषय पे जब विशुद्धानंद से पूछा गया धर्म के कितने लक्षण होते हैं, हमारे समाज के एक एक सिपाही इतना तो बता ही सकते हैं कि धर्म के कितने लक्षण होते हैं, लेकिन काशी का सबसे बड़ा ब्राह्मण विशुद्धानंद नहीं बता सके धर्म के कितने लक्षण होते हैं। बाल शास्त्री उधर से आ गया, कहा पंडित जी वृद्ध हो चुके हैं, हो चुके हैं, उनको स्मरण शक्ति छीन हो गई है, आप हमसे पूछो। बाल शास्त्री से स्वामी जी ने कहा तुम अधर्म के लक्षण बता दो, अधर्म के लक्षण बता दो। अब वो पंडित कभी सपना में भी नहीं सोचा होगा कोई अधर्म का लक्षण भी पूछेगा, नहीं बता सका। और जैसे तैसे सारे पचास लाख लोगों के बीच में हाजिरी में ढाई सौ पंडित थे, सबके बीच में दयानंद अकेला सूर्य की भांति चमक रहा था। उसे ढकने का प्रयास किया, लेकिन उस समय के जो कोतवाल थे उनका, उन्होंने स्वामी दयानंद को शक्ति दी, सुरक्षित वहां से निकाल करके ले गए। यह काशी का इतिहास है, इसलिए लिखना पड़ता है एक कवि होने के नाते कि काशी की छाती पर चढ़कर सेंध लगाने वाला कौन, हरिद्वार पाखंड खंडनी ध्वज लहराने वाला कौन, सुप्त लुप्त यह आर्य जाति में प्राण फूकने वाला कौन, करके भस्म अविद्या सारी बनी वेद की ज्वाला कौन, ललक हमारी जग ना पाते कर मलते रह जाते, अरे ज्ञान वेद का ना पाते पाखंड में गोता खाते, हम गूंगे रह जाते। डोली अर्थी में बदली थी इसे सजाने वाला कौन। माताओं बहनों, वेद पढ़ने का अधिकार नहीं था। आज के भी कुछ पौराणिक धर्माचार्य तथा कथित पाखंडी जो अपने आप को धर्म का ठेकेदार समझता है, वे कहता है महिलाओं को वेद पढ़ने का अधिकार नहीं है। अरे arya samaj की महती कृपा है, महर्षि दयानंद की देन है, उन्होंने कह दिया यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता, जहां नारियों की पूजा होती है वहां देवता वास करते हैं।
ये महर्षि दयानंद की कृपा है, इतनी माताएं बहनें आकर के वैदिक विद्वानों के प्रवचन सुनने के लिए उद्यत है। इस पर जब महिला सम्मेलन होगा, नारी तू नारायणी, उस समय चर्चा करेंगे बृहद रूप से। लेकिन मैं कहना चाहता हूं कि डोली अर्थी में बदली थी, उसे सजा कर लाता कौन? शिक्षा के पावन अर्थों से धर्म सुधा बरसाता कौन? अछूत दलित बिछुड़े भाई को फिर से गले लगाता कौन? मिली पुरंदर की गद्दी थी, पल भर में ठुकराता कौन? कौन ठुकराया? उदयपुर के नरेश ने कहा था, पुरंदर की गद्दी महाराज ले लो, इसका राजा बन जाओ, ये आपका है, जैसे चाहो व्यय करो। स्वामी दयानंद ने पल भर में ठुकरा दिया, कहा राजन इतना संपत्ति तो मेरे पिता के पास भी था, अगर ठुकराना ही होता, प्राप्त करना ही होता, तो उतना बढ़िया राजपाट छोड़ करके हम क्यों आते? तुम्हारे साम्राज्य को तो मैं एक छलांग में पार लगा दूंगा, लेकिन परमात्मा की व्यवस्था से कहां भाग पाऊंगा। इसलिए आज जो आपने बोल दिया सो बोल दिया, ऐसा प्रलोभन देने का सामर्थ्य आप मत करना। राजा सज्जन सिंह विचलित हो गए, सोचने लगे, कभी ऐसा जवाब देने वाला उन्हें कोई नहीं मिला था। राजा ने क्षमा मांगा और कहा, महाराज मुझसे गलती हो गई। यह स्वामी दयानंद का तप है, ब्रह्मचर्य है। इसलिए लिखना पड़ता है कि मिली पुरंदर की गद्दी थी, पल भर में ठुकराता कौन? Arya Samaj जन जन उपकारी, अगर न बाग लगाते, ज्ञान वेद का ना पाते, पाखंड में गोता खाते। ऋषियों की पावन परंपरा की रक्षा करने वाला कौन? ऋषियों की पावन परंपरा की रक्षा करने वाला कौन? ये महत्वपूर्ण पंक्ति है। स्वामी दयानंद का उदारता देख लो। ऋषि ने कहा कि ब्रह्मा से लेके जैमिनी पर्यंत ऋषियों को मैं मानता हूं, ऋषि परंपरा को ब्रह्मा से लेके जैमिनी पर्यंत ऋषियों को मैं मानता हूं। और यहां तक कह दिया, satyarth prakash को पढ़ करके देख लो, अगर दर्शनकार जितने भी हुए गौतम कमा, गौतम कपिल कनाद जैमिनी पतंजलि, स्वामी जी लिखते हैं कि उनके सम, समय में अगर हम होते तो मैं उनके विद्या के राई के दाना के बराबर भी नहीं है। इतनी महानता ऋषि दयानंद का, इसलिए लिखना पड़ता है कि यार ये ऋषियों की पावन परंपरा की रक्षा करने वाला कौन? वेद सत्य विद्या है इसकी शिक्षा देने वाला कौन? वेद सत्य विद्या है इसकी शिक्षा देने वाला कौन? चेतन के पूजन अर्चन की दीक्षा देने वाला कौन? चले वेद पथ पर दुनिया यह इच्छा रखने वाला कौन? वसुधैव कुटुंबकम का सपना कैसे सच्चा कर पाते अगर ऋषि ना आते। अंतिम कड़ी, गूढ़म अंध विश्वास जगत का कहो कभी मिट पाता क्या? मुंडे मुंडे मतिर भिन्न से एक लक्ष्य सद पाता क्या? जगत गुरु है आर्यावर्त यह विचार उठ पाता क्या? हम हैं आर्यों के वंशज यह भाव भला जग पाता क्या? विधर्मियों के कुटिल चाल से संजय कैसे बच पाते अगर ऋषि ना आते। ज्ञान वेद का ना पाते पाखंड में गोता खाते अगर ऋषि ना आते। बस।